हेलो फ्रेंड्स, मैं जेपी चौधरी और आप देख रहे हैं YouTube channel service to saving guide. आप सभी का मेरे YouTube channel service to saving guide में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं बात करने जा रहा हूं gratuity, जिसे आप हिंदी में उपहार या पारितोषिक भी कह सकते हैं, जो किसी भी सरकारी कर्मचारी को सर्विस के अंत में यानी कि retirement होने पर, सेवानिवृत्ति होने पर दिया जाता है। और चाहे आप ccs pension rule 1972 के तहत कवर हो या फिर आप एनपीएस के तहत कवर हो, आप gratuity के हकदार होते हैं जब आप रिटायर होते हैं। तो इस वीडियो में मैं बताने जा रहा हूं अपने दर्शकों को कि कब आपको retirement gratuity मिल सकता है और कब आपको service gratuity मिलता है, और इसके बारे में मैं पूरी जानकारी देने जा रहा हूं कि कौन-कौन से एम्प्लॉई retirement gratuity के हकदार हैं और कौन-कौन से एम्प्लॉई service gratuity के हकदार हैं और उसकी eligibility क्या है, उसके लिए qualifying सर्विस यानी कि कितना सर्विस आपको करना पड़ेगा इन gratuity का हकदार बनने के लिए, वो भी मैं बताने जा रहा हूं। और उसके कैलकुलेशन का क्या फार्मूला है, ये पूरी जानकारी मैं देने जा रहा हूं और आपको calculate करके भी बताने जा रहा हूं कि आपके रिटायरमेंट पर आपको कितना gratuity मिलने जा रहा है। तो दोस्तों, मैं बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले मेरा एक रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी-अभी वीडियो को नीचे दिए लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर ले। और वीडियो देखने के बाद अगर आपको अच्छा लगे तो आप कमेंट सेक्शन में लिख कर ज़रूर बताइएगा कि यह वीडियो आपको कैसा लगा, या फिर आपके मन में कोई प्रश्न हो तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में मुझ पूछ लिख कर मुझसे पूछ सकते हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कि retirement gratuity या service gratuity किसको मिलता है और कैसे calculate होता है। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं बात कर रहा हूँ service gratuity की। तो service gratuity के बारे में आप जान लीजिए कि ये सर्विस gratuity किनको दिया जाता है कि जो ccs pension rule 1972 के तहत कवर हो और जिनका सर्विस जो है टेन ईयर से कम हो। और टेन ईयर से कम होने पर जैसा आप जानते हैं कि वो पेंशन के हकदार नहीं होते हैं, तो इस केस में उनको service gratuity भी मिलता है। लेकिन ये तो service gratuity है, चूँकि उनका सर्विस जो है टेन ईयर से कम है, तो आप कह सकते हैं कि टेन ईयर से कम है तो उनको पेंशन नहीं मिलेगा, तो इसलिए ये service gratuity दिया जाता है जो कि retirement gratuity के अलावा होता है। अब आपको बता दें कि आप समझ गए होंगे कि ये service gratuity क्या है, कि ये retirement gratuity के अलावा है। अब आपको यहाँ बता दूं कि retirement gratuity के हकदार कौन होते हैं कि जो जो एम्प्लॉय पाँच वर्ष का सर्विस कम से कम किया होता है, जो सीसीएस पेंशन रूल 1972 के तहत पेंशन का हकदार है और पाँच वर्ष मिनिमम qualifying service के बाद रिटायर करते हैं तो उनको retirement gratuity मिलता है। लेकिन अगर 10 वर्ष से पहले रिटायर करते हैं और पाँच वर्ष के बाद, तो उनको service gratuity और retirement gratuity दोनों मिलता है। और अगर पाँच वर्ष से पहले करते हैं तो उनको retirement gratuity नहीं बल्कि service gratuity ही मिलता है। ये खास करके पेंशन वाले के लिए है। और जो एनपीएस के तहत कवर्ड हैं उनको इस तरह का फैसिलिटी अभी अवेलेबल नहीं है, उनको retirement gratuity दिया जाता है जो कि पाँच वर्ष सर्विस करने के बाद ही मिलता है। तो अब आप यहाँ देख लीजिए कि आपको बता देता हूँ कि जो retirement gratuity है उसके बारे में भी जान लीजिए कि retirement gratuity is admissible to those who retire after completion of five years qualifying service. ये रूल 50 जो है सीसीएस पेंशन रूल 1972 के रूल 50 कहता है और ख़ास करके 2016 में जो एनपीएस अकाउंट होल्डर्स के लिए, एनपीएस एम्प्लॉइज़ के लिए circular ministry of department of personnel and training ने जो जारी किया था, उसके तहत अब एनपीएस एम्प्लॉय भी कवर हैं कि अगर पाँच वर्ष qualifying service के बाद वो रिटायर करते हैं तो उनको retirement gratuity मिलेगा। और calculate कैसे होता है ये मैं आपको आगे बताने जा रहा हूँ। उससे पहले आप दोनों का आप क्राइटेरिया एक समझ लीजिए लमसम कि अब यहाँ पर देखिए कि those who retire who retire ten years of qualifying service, अब जिनका दस वर्ष से कम का qualifying service है तो उनको क्या मिलेगा, तो उनको दोनों चीज़ मिलेगा। अब दोनों चीज़ मिलेगा, क्राइटेरिया बता दिया है, एक बार और क्लियर समझ लीजिए कि उनको हाफ मंथ के हिसाब से service gratuity मिलेगा। यानी कि अगर दस वर्ष से कम का सर्विस है तो जितना सिक्स मंथली पीरियड उसमें होता है qualifying service में, तो हर छः महीने पर आधा महीना का सैलरी उनको दिया जाएगा। और retirement gratuity जो है वन फोर्थ के हिसाब से, मीन्स हर छः महीने पर आप कह सकते हैं वन फोर्थ मिलेगा, यानी कह सकते हैं एक साल में, एक साल में जो इनको है आधा महीना का सैलरी के हिसाब से retirement gratuity पे करेगा। लेकिन retirement gratuity के लिए शर्त आपने जान लिया है कि कम से कम पाँच वर्ष सर्विस होना जरूरी है। अब आप कहेंगे जिनका सर्विस दस वर्ष से ज़्यादा हो गया है तो उनको क्या मिलेगा। अगर आप सीसीएस पेंशन रूल 1972 के तहत कवर्ड हैं तो आपको तब मिलेगा उस केस में, पहला तो आपको पेंशन मिलेगा जो 50 परसेंट एवरेज इमोलूमेंट के दर से, मीन्स कि आपका जो पे लास्ट ड्रॉन है तो ये बेसिक का प्लस डीए उसका 50 परसेंट आपको पेंशन के रूप में मिलेगा। और आपका चूंकि सर्विस टेन ईयर्स से ज़्यादा है टेन ईयर से ज़्यादा है इसलिए पेंशन भी मिला, और पाँच वर्ष से ज़्यादा है इसलिए वन फोर्थ के हिसाब से आपको gratuity भी मिलेगा। और gratuity का लिमिट जो है ये आपको मैक्सिमम साढ़े सोलह टाइम्स दिया जा सकता है, यानी कि आप ये कह सकते हैं कि तैंतीस वर्ष से ज़्यादा का gratuity आपको नहीं दिया जा सकता है। और इसका जो मैक्सिमम लिमिट रखा गया है, और इसका मैक्सिमम लिमिट रखा गया है यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बीस लाख है, ट्वेंटी लाख, यानी कि साढ़े सोलह महीना के महीना का आप कह सकते हैं कि इसमें सैलरी आपको दिया जाएगा। और जो अमाउंट होगा फाइनल कैलकुलेशन वो बीस लाख से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, बीस लाख तक ही आपको मिलेगा। और यह जो बीस लाख का अमाउंट है ये क्या है, ये अगर डीए जब पचास परसेंट बढ़ेगा, उसमें बढ़ोतरी होगी तो पच्चीस परसेंट ये अमाउंट भी बढ़ जाएगा। तो दोस्तों यह है service gratuity और retirement gratuity में अंतर। अब आपको मैं बता रहा हूँ कि ये calculate कैसे होता है, ये भी देख लीजिए। अब कैलकुलेशन का एक सिंपल फार्मूला है। अब मान लीजिए किसी का qualifying सर्विस आप यहाँ देख सकते हैं, किसी का डेट ऑफ ज्वाइनिंग जो है वो उन्नीस दस दो हज़ार दस का है और डेट ऑफ सुपर एनुएशन या जिसको रिटायरमेंट कहते हैं तीस चार दो हज़ार उन्नीस का है। और जब वो रिटायर किए तो उनका पे लेवल फोर में जो पे था thirty six thousand four hundred और उस समय में डीए उनको ग्यारह परसेंट के दर से दिया जा रहा था। तो अब आप देखिए कि इनका जो टोटल सर्विस हुआ, ये टोटल सर्विस हो गया eight year six month thirteen days. तो मीन्स इसको हम कह सकते हैं साढ़े आठ वर्ष इनका टोटल सर्विस होता है। तो अब इस केस में देखिए कि साढ़े आठ वर्ष का जो qualifying सर्विस है, तो अब इसमें क्या होगा कि अभी जैसे मैंने आपको रूल बताया है कि इनका सर्विस चूँकि दस वर्ष, दस वर्ष से कम है इसलिए इनको पेंशन नहीं मिलेगा, लेकिन इनको service gratuity मिलेगा साढ़े आठ वर्ष का। अब ये कैसे calculate होगा पहले बता दिया है। अब कैलकुलेशन देख लीजिए कि ये जो, ये जो calculate होगा हाफ मंथ, हाफ मंथ का सैलरी मीन्स हर सिक्स मंथ सर्विस के लिए मिलेगा। तो साढ़े आठ वर्ष में जो टोटल हाफ मंथ होता है वो हो जाता है सेवनटीन। आप यहाँ देख सकते हैं कि ये हो जाता है टोटल सेवनटीन। तो अब क्या होता है कि बेसिक छत्तीस हज़ार है और इनका जो डीए है चार हज़ार चार बनता है ग्यारह परसेंट के दर से। अब यहाँ आप देख सकते हैं कि ये अगर हाफ हम ये सत्रह हाफ ईयरली है, इसमें सेवनटीन हाफ ईयरली है, तो इसको क्या करते हैं basic plus DO DA multiplied by one by two into total half yearly. तो यहाँ सत्रह हाफ ईयरली बनता है, उससे मल्टीप्लाई कर देते हैं तो इनका जो टोटल gratuity बन रहा है वो टोटल gratuity बन रहा है तीन लाख तैंतालीस हज़ार चार सौ चौंतीस रुपये इनका बन रहा है। तो अब आइए कि ये देख लिया आपने। अब एक बात यहाँ देख लीजिए, चूँकि इनका सर्विस चूँकि साढ़े आठ वर्ष है, मीन्स कि पाँच वर्ष से कम नहीं है, पाँच वर्ष ऊपर है, तो इनको retirement gratuity भी मिलेगा। अब retirement gratuity किस हिसाब से मिलेगा ये भी कैलकुलेशन आप देख लीजिए retirement gratuity का, कि इसका कैलकुलेशन जैसे पहले बताया है कि ये हर सिक्स मंथली के लिए वन बाई फोर मिलता है। अब ये वन बाई फोर यहाँ भी आप देख सकते हैं, वन बाई फोर जो है यहाँ मिलता है। और इनका जो अगर इस हिसाब से टोटल सर्विस ले तो अब इनका वन बाई फोर के हिसाब से मिलता है। तो अब इनका gratuity calculation देखिए, चालीस हज़ार चार सौ यानी कि छत्तीस हज़ार उनका बेसिक था और चार हज़ार चार जो है उनका डीए था। अब इसको मल्टीप्लाइड बाय वन बाई फोर और टोटल हाफ ईयरली कितना है सेवनटीन, तो इनका जो retirement gratuity बन जाएगा एक लाख इकहत्तर हज़ार सात सौ सत्रह इनके retirement gratuity भी इनको मिलेगा। अब मान लीजिए कि अगर इनका सर्विस जो है साढ़े चार वर्ष से कम होता तो आपको पता है कि retirement gratuity इनको नहीं मिलता, तब सिर्फ इनको service gratuity मिलता जो हाफ मंथ के हिसाब से मिलता। तो अब क्या होता है कि अब इस केस में क्या होता है कि अगर साढ़े चार वर्ष वर्ष मान लीजिए इनका अगर सर्विस होता तो इनके साढ़े चार वर्ष में जो हाफ मंथली हुआ ये टोटल कितना हुआ नौ। और इनका पहले ही बता दिया है कि चालीस हज़ार चार सौ इनका इमोल्यूमेंट बन रहा है बेसिक प्लस डीए के हिसाब से, तो वो multiplied by one by two into nine, तो इनका जो service gratuity होता एक लाख इक्यासी हज़ार आठ सौ अट्ठारह होता, क्योंकि इनको retirement gratuity नहीं मिलता, सीधे सीधे इनको service gratuity मिलेगा, जो आप यहाँ कैलकुलेशन में देख सकते हैं। और इसके बाद आप एक चीज़ देख लीजिए कि एक बात ध्यान देने की चीज़ है, तीन महीना थ्री मंथ या more is taken as half year, अगर तीन महीना से होता है तो उसको हाफ ईयरली में काउंट किया जाता है, अगर नाइन मंथ हो गया है तो उसको वन ईयर मान लिया जाता है, यानी कि टू हाफ ईयरली मान लिया जाता है। तो अब लास्ट में मैं बताऊंगा कि जो एनपीएस अकाउंट होल्डर हैं तो उनको जो retirement gratuity मिलेगा वो पाँच वर्ष के बाद ही मिलेगा। और जो ccs pension rule 1972 के तहत कवर हैं, तो अगर दस वर्ष से नीचे सर्विस है, कम सर्विस पर रिटायर होते हैं तो उनको service gratuity मिलेगा, और पाँच वर्ष से ज़्यादा के बाद अगर रिटायर करते हैं तो उनको retirement gratuity भी मिलेगा। तो दोस्तों यह रूल है service gratuity और retirement gratuity का। अब मुझे पूरा विश्वास है कि यह वीडियो अच्छा लगा होगा और आपके समझ में आ गया होगा कि ये कैलकुलेशन कैसे होता है और सिंपल फार्मूला जो स्क्रीन पर आप देख रहे हैं और इसके आधार पर आप अपना gratuity भी क्लेम कर सकते हैं। तो दोस्तों, मुझे पूरा विश्वास है कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा और अच्छा लगा तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और आपके मन में अगर कोई प्रश्न हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर पूछिएगा और आप मुझे ये ज़रूर बताइएगा कि यह वीडियो आपको कैसा लगा। और यह वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।